नमस्कार, स्वागत है साहित्यिक झरोखा चैनल पर। आज हम करेंगे भक्ति परंपरा, उद्भव और विकास। भारत में भक्ति का आगमन कैसे हुआ, कहाँ से प्रारंभ हुआ, भक्ति शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई और फिर भारत के किन किन भागों में इसका विकास हुआ और जो भक्ति काल है उस काल में भक्ति काव्य धारा ने विस्तार कैसे प्राप्त किया, इन सब के बारे में आज हम विस्तार से जानेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले हमें देखना है भक्ति का अर्थ और उसकी परिभाषाएँ। सबसे पहले अगर बात करें कि भक्ति काल क्या है या भक्ति काल हम किसे कहते हैं, तो हिंदी साहित्य के विकास का दूसरा चरण, दूसरा चरण किसका? विकास का। हिंदी साहित्य के विकास का दूसरा चरण। पहला चरण कौन सा था? पहला चरण था आदिकाल, जो हम पहले कर चुके हैं। और ये कौन सा है? ये दूसरा चरण है हिंदी साहित्य के विकास का। या पूर्व मध्यकाल भक्ति काल की प्रधानता के कारण भक्ति काल के नाम से जाना जाता है। यानी मध्यकाल के भी दो भाग किए हैं, एक तो उत्तर मध्यकाल और एक पूर्व मध्यकाल। उत्तर मध्यकाल में रीतिकाल आ जाता है और पूर्व मध्यकाल में भक्ति काल आ जाता है। इस काल में भक्ति की प्रधानता थी, इसी कारण इस काल को भक्ति काल नाम दिया गया है। यानी साहित्य की दृष्टि से अगर देखें तो इस काल में भक्ति से जुड़े हुए साहित्य की रचना अधिक की गई, इसीलिए साहित्य की दृष्टि से इस काल को भक्ति काल का नाम दिया जाता है। आइए अब जानते हैं कि इस शब्द की व्युत्पत्ति कहाँ से हुई। देखिए, भक्ति शब्द की व्युत्पत्ति की अगर बात करें तो सबसे पहले मोनियर विलियम्स ने बताया है कि भक्ति कहाँ से आया। ये मानते हैं कि भक्ति शब्द भज धातु में कतिन प्रत्यय के योग से बना है। यानी भक्ति शब्द बनाने के लिए भज में जब हम कतिन प्रत्यय जोड़ देंगे तो क्या बनेगा? भक्ति शब्द उत्पन्न होगा या भक्ति शब्द का भक्ति शब्द बनेगा। तो ये किसने माना है? मोनियर विलियम्स ने माना है कि भज धातु इसका आधार है और भज धातु में कतिन प्रत्यय का योग हुआ है जिससे कि भक्ति शब्द बना है। अब अगर भक्ति के अर्थ की बात करें या भक्ति शब्द के अर्थ की बात करें तो इसका मतलब क्या है? आराध्य के प्रति अनुरक्ति का नाम ही भक्ति है। यानी आराध्य, आराध्य कौन है? जिसकी हम आराधना करते हैं, जिसकी हम पूजा करते हैं, प्रार्थना करते हैं या जिसके हम शरण में चले जाते हैं, उसके प्रति अनुरक्ति यानी प्रेम का नाम ही भक्ति है। जिसको हम अपना आराध्य मानते हैं उसके प्रति जो प्रेम का भाव है वो क्या है? भक्ति है। सबसे पहले अगर भक्ति शब्द का उल्लेख अगर देखें कहाँ मिलता है तो भक्ति भक्ति शब्द का सबसे पहले उल्लेख मिलता है श्वेताश्वतर उपनिषद में सबसे पहले भक्ति शब्द का उल्लेख मिलता है। तो ये आपके पता होना चाहिए कि भक्ति शब्द सबसे पहले लिखा हुआ कहाँ मिलता है, तो वो श्वेताश्वतर उपनिषद में लिखा हुआ मिलता है भक्ति शब्द।
अब बात करते हैं परिभाषाओं की। देखिए, सबसे पहले श्रीमद् भागवत गीता की परिभाषा देख सकते हैं। ये गीता में क्या कहा गया है और गीता में किसने कहा है? कृष्ण ने, क्योंकि जो गीता है ये कृष्ण के ही तो उपदेश हैं। तो यहाँ पर श्रीमद् भागवत गीता में जो भक्ति को कृष्ण ने परिभाषित किया है वो क्या कहते हैं कि जो अपना बुद्धि व मन मुझे समर्पित कर देता है वो क्या है? वो भक्ति है। अर्थात बुद्धि और मन का समर्पण क्या है? भक्ति है। शांडिल्य भक्ति सूत्र में क्या लिखा हुआ है कि ईश्वर में परम अनुरक्ति ही भक्ति है, यानी ईश्वर के प्रति परम अनुराग, परम प्रेम, अपना सर्वस्व समर्पित करके जो ईश्वर से प्रेम भाव व्यक्त किया जाता है वो क्या है? भक्ति है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल की परिभाषा भी महत्वपूर्ण है। ये मानते हैं कि श्रद्धा और प्रेम के योग का नाम भक्ति है। अब अगर तीनों परिभाषाओं को हम सारांश रूप में देखें तो इसमें क्या है कि जो हमारा आराध्य है, जो हमारा इष्ट देव है, उसके प्रति हम अपना सब कुछ समर्पित कर दें, चाहे वो बुद्धि है चाहे मन है, और परम उससे प्रेम करें। और वो प्रेम कैसे करें? श्रद्धा भाव से करें, तो उसको क्या कहेंगे? उस योग का नाम ही भक्ति है। तो यहाँ पर एक एक व्यक्ति के द्वारा अपना सर्वस्व समर्पण कर देना ही ईश्वर के प्रति अनुराग या प्रेम भाव ही क्या है? भक्ति है। अब देखिए, भक्ति की उत्पत्ति की अगर बात करें तो सबसे पहले जो भक्ति है इसकी उत्पत्ति कैसे हुई, इसके अलग-अलग आचार्यों के या विद्वानों के अलग-अलग विचार है। दक्षिण भारत में सबसे पहले भक्ति की उत्पत्ति मानी जाती है और वो कैसे आए, भक्ति भारत में जो भक्ति आंदोलन का प्रचार प्रसार हुआ वो कैसे हुआ, इस पर भी विद्वानों के अलग-अलग विचार हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ये मानते हैं कि मुस्लिम आक्रांताओं की देन, ये भक्ति आंदोलन या भक्ति का भारत में आगमन क्या है, मुस्लिम आक्रांता आक्रांताओं की देन है। आक्रांता क्या है? आक्रमणकारियों की देन है। यानी भारत में जब मुसलमान आए, उनके आक्रमण होने लगे, तब भारतीय भारतीय जो लोग थे अपने इष्ट से आराधना करने लगे अपनी सुरक्षा के लिए। ये परिभाषा नहीं, उनका विचार है। परिभाषा इनकी बहुत लंबी है, अगर आप चाहें तो आप अपनी पुस्तक से कर सकते हैं, मैं आपको एक बार बता देती हूँ। आचार्य शुक्ल ये कहते हैं कि राजाओं से निराश, अपने धर्म से पतित हिंदू जनता के पास भक्ति के अलावा अन्य अवलंब बचा ही क्या था। अवलंब यानी सहारा, कि हिंदू जो लोग थे दुखी थे और बाहर से आने वाले जो आक्रमण हो रहे थे, भारतीय राजा जो निराशा की अभिव्यक्ति कर रहे थे और भारतीय जनता के प्रति निराश भाव व्यक्त कर रहे थे, उसमें भारतीय जनता के पास कोई सहारा नहीं था।
मंदिर व मूर्तियों को मुस्लिम आक्रांताओं द्वारा तोड़े जाने की पूर्ति हिंदू भक्तों ने साहित्य के माध्यम से की। यानी जो मुस्लिम आक्रमणकारी थे वो भारतीय मंदिरों को तोड़ रहे थे और जो हिंदू भक्त थे वो उससे दुखी थे, परेशान थे, तो उन्होंने किसका सहारा लिया? इन्होंने भक्ति का सहारा लिया। इन भक्तों ने साहित्य का सहारा लिया। यानी इन भक्तों ने अपने विचार केवल मंदिर में बैठकर ईश्वर के सामने जब ये अभिव्यक्त नहीं कर पाए तो उन्होंने अपने विचारों को कलमबद्ध किया या उसको साहित्य का रूप देना आरंभ कर दिया। इसी कारण से भक्ति आंदोलन का उदय माना किसने? आचार्य शुक्ल ने। तो आप इसको एक पंक्ति में सिर्फ बता सकते हैं कि आचार्य शुक्ल ये मानते हैं कि ये मुस्लिम आक्रांताओं की देन है कि मुस्लिम आक्रमणकारियों ने जब मंदिर तोड़े तो उससे जो हिंदू भक्त हैं उन्होंने उसकी पूर्ति उन मंदिरों के तोड़ने का जो तोड़ने के कारण जो निराशा के भाव आ गए थे उन भावों की पूर्ति कैसे की? साहित्य के माध्यम से की। उसके बाद आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी इस इस मत का विरोध करते हैं। ये क्या कहते हैं कि अगर भारत में मुस्लिम आक्रमणकारी ना भी आए होते तब भी भक, भक्ति के भाव इसी तरह होते या भक्ति आंदोलन इसी प्रकार से आगे बढ़ता। ये मानते हैं कि ये भारत की स्वतः स्फूर्त सांस्कृतिक चेतना के कारण हुआ है। इसी चेतना के विकास का परिणाम किसको मानते हैं? भक्ति आंदोलन को मानते हैं। ये टाइपिंग में थोड़ा सेटिंग में गड़बड़ हो गई तो ये लाइन इसके साथ आप जोड़ लें। तो ये क्या मानते हैं कि भारत की स्वतः स्फूर्त सांस्कृतिक चेतना के विकास का परिणाम मानते हैं कि सब अपने आप उत्पन्न हुई है, किन्हीं परिस्थितियों के कारण नहीं, किसी आक्रमणकारियों के कारण नहीं, बल्कि भारतीय संस्कृति की चेतना की जागृति कैसे हुई? स्वयं हुई, और उसी का परिणाम क्या है? भक्ति आंदोलन है। जो ताराचंद महोदय हैं ये मानते हैं कि अरब से आने वाले जो आक्रमणकारी थे उनकी देन मानते हैं भक्ति को। वही विचार हैं कुछ कुछ आचार्य रामचंद्र शुक्ल के जैसे ही। जबकि ग्रियर्सन इसे क्या मानते हैं? ईसाइयत की देन, यानी ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार होने लग गया था, हिंदू मंदिर तोड़े जा रहे थे, तो ऐसे में ईसाई धर्म के प्रचार प्रसार से चिंतित होकर जो भारतीय जो हिंदू धर्म की भक्ति भाव है वो आंदोलन के रूप में सामने आए, ऐसा ग्रियर्सन का मानना है। तो ये भक्ति की उत्पत्ति या आंदोलन के प्रारंभिक कारण है जो अलग-अलग विद्वानों ने यहाँ पर व्यक्त किए हैं। अब जानते हैं कि भक्ति परंपरा का विकास कैसे हुआ। हमने जो प्रारंभ में जाना है उसमें हमने देखा कि भक्ति का अर्थ क्या है, परिभाषा क्या है या भक्ति हम किसे मानते हैं। उसके बाद परिभाषाएं हमने यहाँ पर श्रीमद् भागवत गीता की की है, शांडिल्य भक्ति सूत्र की की है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल की परिभाषा की है।
इसके बाद हमने देखा कि भक्ति की उत्पत्ति कैसे हुई और इस उत्पत्ति के बारे में विद्वान क्या मानते हैं कि भारत में भक्ति कैसे इतना विकास की ओर चली, इसमें विद्वानों की राय हमने जानी। अब हम जानते हैं कि इसका विकास कैसे हुआ। देखिए, भक्ति की भावना सबसे पहले दक्षिणी भारत में उत्पन्न हुई, यानी भक्ति की जो परंपरा है उसका प्रारंभिक स्थान कौन सा है? दक्षिण भारत है। यहाँ से प्रारंभ होकर कर्नाटक में काफ़ी विकसित हुआ। जो भक्ति भाव है या भक्ति आंदोलन है, कर्नाटक में काफ़ी विकास मिला इसे। महाराष्ट्र में कहीं कहीं प्रचार प्रसार हुआ और लेकिन गुजरात में बहुत ज़्यादा विकास भक्ति परंपरा नहीं कर पाई थी। उसके पश्चात पूर्व बंगाल से उत्तर भारत में भक्ति का प्रचार प्रसार प्रारंभ हुआ या आगमन हुआ। तो ये प्रारंभ कहाँ से हुई? दक्षिण में, और धीरे धीरे यात्रा करते हुए कभी कर्नाटक में इसका विकास हुआ, फिर महाराष्ट्र में इसकी जड़ें जमी, उसके बाद गुजरात में भी भक्ति भाव। लेकिन गुजरात का जो इलाका है वो ज़्यादा प्रचार प्रसार वहाँ नहीं हुआ था, कुछ धीमी थी, यानी भक्ति विचारधारा जो है, भक्ति परंपरा कुछ धीमी रही गुजरात में। लेकिन उसके पश्चात धीरे धीरे पूर्वी बंगाल से होते हुए उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन या भक्ति का प्रचार प्रसार प्रारंभ हुआ। सबसे पहले क्योंकि दक्षिण भारत में इसका विकास हुआ या दक्षिण भारत में ये उत्पन्न हुई, तो हमें ये जानना आवश्यक है कि, कि दक्षिण भारत में कौन-कौन से संप्रदाय थे या कौन-कौन से ऐसे मत थे, लोग थे जो इसका प्रचार प्रसार कर रहे थे। देखिए, सबसे पहले तो हम इनके दो संप्रदायों के बारे में जानते हैं, आलावार और नयनार। देखिए, जो आलावार शाखा है दक्षिण भारत की, आलावार शाखा, ये वैष्णव भगत थे। वैष्णव भगत कौन से हैं? जो विष्णु के अवतार की पूजा करते हैं, वो वैष्णव भगत थे और ये संख्या में बारह थे। इसमें एक महिला भी थी, ग्यारह पुरुष और एक महिला संत थी, जो जिसका नाम क्या था? अंडाल था। कई बार छोटे प्रश्न में पूछ लिया जाता है कि आलावार संतों में महिला संत का नाम क्या था, तो वो अंडाल थी और इन्हें दक्षिण की मीरा भी कहा जाता है। उसके बाद जो नयनार है, ये शिव के उपासक थे। शिव कौन सा धर्म, जो शैव धर्म उत्तर भारत में हम देखते हैं, वो नयनार से ही आगे बढ़ा है। जो शैव धर्म है उत्तर भारत में, वहाँ पर उसको क्या कहते हैं? नयनार। और ये शिव की उपासना करते थे। इनकी संख्या में मतभेद हैं। जो राहुल सांकृत्यायन है वो इनकी संख्या तिरसठ मानते हैं। इसके साथ साथ जो हजारी प्रसाद द्विवेदी है वो इसकी संख्या सतासठ मानते मानते हैं। और जो नामवर सिंह है वो इनकी संख्या दो सौ सतासठ मानते हैं। तो ये दो सौ सड़सठ या दो सौ सतासठ मानी मानी जाती है। तो ये इनमें मतभेद है, तो अगर आपको याद रहे तो आप लिख सकते हो, नहीं याद रहे तो कोई बहुत ज़्यादा कंपलसरी नहीं है कि आप यहाँ पर इनकी संख्या लिखें। दक्षिणी भारत में जो शंकराचार्य हुए हैं, इन्होंने भक्ति धारा को प्रचारित प्रसारित करने के साथ साथ इसकी जड़ें जमाने में महत्वपूर्ण अपनी भूमिका निभाई है। इनका जो सिद्धांत था वो अद्वैतवाद का सिद्धांत था और इसी को आधार बनाकर धीरे धीरे कई मतों की स्थापना हुई। इनके साथ साथ अगर हम देखें तो दक्षिण भारत में मध्वाचार्य और रामानुजाचार्य ने भी भक्ति के प्रचार प्रसार में अपनी विशेष भूमिका निभाई है। इनमें अगर मध्वाचार्य की बात करें तो मध्वाचार्य ने जिस मत की स्थापना की वो द्वैतवाद है। अगर आप चाहें तो इनको याद कर सकते हैं, नहीं अगर करना चाहते तब भी वेरी शॉर्ट के लिए आपको ये पता होना चाहिए कि मध्वाचार्य ने जिस मत की स्थापना की थी वो द्वैतवाद है। द्वैतवाद में इन्होंने ईश्वर को, किसको, विष्णु के अवतार को, विष्णु के अवतार कौन है? श्री कृष्ण, उन्हीं को पूर्ण अवतार माना है, लेकिन राधा को इन्होंने कोई मान्यता नहीं दी। ये मानते हैं कि मोक्ष की प्राप्ति भक्ति के द्वारा ही हो सकती है। अगर आप थोड़ा-थोड़ा लिखेंगे इनके बारे में तो आपका जो प्रश्न है वो ज़्यादा अच्छा बन जाएगा। इन्होंने माना है कि जीव और ब्रह्म दोनों परस्पर निरपेक्ष तत्व हैं। जीव ब्रह्म से ही उत्पन्न होता है, परंतु वह न तो ब्रह्म बना रहता है और न ही वह पुनः ब्रह्म में लीन हो सकता है। यानी वो द्वैतवाद को मानते हैं, दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। ऐसा नहीं है माना कि वो ब्रह्म से उत्पन्न होता है, लेकिन ना तो वो ब्रह्म बन सकता है और ना ही वो ब्रह्म में दोबारा से लीन हो सकता है। और ये किसको मानते हैं? श्री कृष्ण को अपना आराध्य मानते हैं, पूर्ण अवतार मानते हैं विष्णु का, और उसी को महत्व देते हैं। राधा को इन्होंने किसी प्रकार की मान्यता नहीं दी है। इसी के साथ अगर देखें रामानुजाचार्य, रामानुजाचार्य ने भी दक्षिणी भारत में जो भक्ति धारा है इसको प्रचारित प्रसारित करने में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। इन्होंने शंकर के मायावाद को अस्वीकार करते हुए विशिष्ट अद्वैतवाद की स्थापना की है। यानी ये जो शंकराचार्य है उनके सिद्धांत को नहीं मानते। ये क्या मानते हैं कि जीव और जगत दोनों को स्वतंत्र माना है इन्होंने और ईश्वर के अधीन ही स्वीकार किया है। यानी जीव और जगत कहाँ से उत्पन्न होते हैं? ईश्वर से। ईश्वर से दो चीज़ें होती हैं, एक तो जीव और दूसरा जगत, और किसके अधीन है दोनों ही? ईश्वर के अधीन है। ये जो संपूर्ण जगत है ये ईश्वर का ही रूप है और ईश्वर संपूर्ण जगत में बसा हुआ है। ईश्वर के साथ जीव और जगत विशिष्ट अद्वैतता का संबंध रखते हैं। जीव और जगत यानी ये विशेष रूप से इससे जुड़े हुए हैं, अलग नहीं है। किससे? ईश्वर से। इन्होंने जिस संप्रदाय की स्थापना की उसको वैष्णव संप्रदाय कहा गया है। आगे जाकर तुलसीदास भी इनके संप्रदाय से प्रभावित हुए थे। तो ये कौन है? रामानुजाचार्य। इनका जो संप्रदाय है वो वैष्णव संप्रदाय है और इन्होंने कौन से मत को विशेष माना है? विशिष्ट अद्वैतता का संबंध ये मानते हैं। ईश्वर, जीव और जगत। ईश्वर सर्वोपरि है, जीव और जगत ईश्वर से ही उत्पन्न है। जो जगत या संसार है वो ईश्वर का ही रूप है, ऐसा रामानुजाचार्य का मानना है। आप इनके बारे में थोड़ी थोड़ी दो दो पंक्तियाँ अगर लिखेंगे तो आपका प्रश्न अच्छा तैयार हो जाएगा। दक्षिण भारत के बाद बात करते हैं उत्तरी भारत में, क्योंकि उत्तरी भारत में भक्ति का जितना प्रचार प्रसार हुआ, जो हिंदू भक्ति है या हिंदू के, हिंदू धर्म के जो अनेक मत बने, उनके आधार पर अगर हम देखें तो इसका सबसे पहले श्रेय जाता है रामानंद को। और रामानंद के साथ जो वल्लभाचार्य थे उनको इसका श्रेय जाता है। जो रामानंद हैं, इन्होंने रामानंदी संप्रदाय की स्थापना की थी, रामानंदी संप्रदाय। देखिए यहाँ पर हम अलग-अलग उसमें नहीं कर रहे हैं कि शैव कौन है, वैष्णव कौन है, हम केवल भक्ति की बात कर रहे हैं, भक्ति की शाखाओं की बात नहीं कर रहे कि विष्णु को किसने माना या राम को किसने माना, ऐसा हमारा यहाँ उद्देश्य नहीं। हमारा यहाँ उद्देश्य है कि सर्व जो शाखाएं हैं, सारी जो शाखाएं हैं, जो सभी भक्ति काव्यधारा को विकसित करने में या भक्ति आंदोलन का प्रचार प्रसार करने में जिन्होंने अपना योगदान दिया है, सबकी बात कर रहे हैं, चाहे वो राम से जुड़े हैं चाहे वो कृष्ण से जुड़े हैं। तो जो रामानंद है, इनका जो संप्रदाय है वो रामानंदी संप्रदाय की इन्होंने स्थापना की थी। इन्होंने विशिष्ट द्वैतवाद को स्थान दिया है या महत्व दिया है और ये मानते हैं कि जो श्री राम है वो अवतार रूप में, किसके अवतार हैं श्री राम? विष्णु के अवतार हैं। उन्होंने कर्मकांड के स्थान पर इन्होंने किसको महत्व दिया है? ये कर्मकांड में विश्वास नहीं करते, बल्कि ये भक्ति को बल देते हैं कि हमें दिखावा नहीं करना चाहिए, बल्कि जात पात के भेदभाव से ऊपर उठकर भक्ति को महत्व देना चाहिए। इसीलिए इनकी शिष्य परंपरा में सभी जातियों से जुड़े हुए जो शिष्य है वो हुए हैं। इनके बारह शिष्य माने जाते हैं जो कि अलग-अलग जातियों से जुड़े हुए थे। इन्होंने राम और सीता की मर्यादापूर्ण भक्ति पर बल दिया है और ये मानते हैं कि अगर हम जाति पाति ढोंग आडंबर को मानकर भक्ति करते हैं तो वो भक्ति सार्थक नहीं है। कबीर और तुलसी दोनों दोनों ही रामानंदी संप्रदाय से प्रभावित थे और रामानंद के अनुयायी माने जाते हैं कबीर और तुलसीदास जी। तो ये रामानंद थे जिन्होंने उत्तर भारत में भक्ति के प्रचार प्रसार में विशेष योगदान दिया। उसके बाद बात करते हैं वल्लभाचार्य की। वल्लभाचार्य ये विष्णु या विष्णु के अवतार या श्री कृष्ण को अपना आराध्य मानते हैं। कृष्ण को ही विष्णु का अवतार मानते हैं और ये इन्होंने जो संप्रदाय की स्थापना की थी वो था वल्लभ संप्रदाय। वल्लभ संप्रदाय की स्थापना की और उन्होंने, इन्होंने पुष्टि मार्ग का प्रचार किया। पुष्टि मार्ग बहुत प्रसिद्ध है, कृष्ण भक्ति में पुष्टि मार्ग बहुत प्रसिद्ध है। यहाँ पर पुष्टि का अर्थ क्या है? कृपा या अनुग्रह। किसका? अपने ईश्वर का। यानी हमें अपने ईश्वर की कृपा के मार्ग पर चलना चाहिए, उन पर अपना सर्वस्व न्यौछावर कर देना चाहिए या उन पर अपना पूर्ण हमें जो प्रेम का भाव है वो, श्रद्धा का भाव जो है वो हमें रखना चाहिए। ये मानते हैं पुष्टि को चार भागों में इन्होंने बांटा है, ब्रह्म, सत, चित्त और आनंद। ये पुष्टि के चार भाग हैं। इन्होंने पुष्टि को चार भागों में बांटा है। पहला जो है वो ब्रह्म है, दूसरा क्या है? सत्य है, तीसरा चित्त को ये मानते हैं और चौथा क्या है? आनंद की प्राप्ति। इन्होंने वात्सल्य और सख्य भाव की भक्ति को मान्यता दी थी। सूरदास को वल्लभाचार्य ने ही सख्य भाव की भक्ति के लिए प्रेरित किया था और सूरदास ने इन्हें अपना गुरु बनाकर सख्य भाव की भक्ति प्रारंभ कर दी थी। सूरदास इनके प्रसिद्ध शिष्य थे, ये आप ध्यान में रखेंगे। इसके बाद हैं बंगाल में अगर देखें तो चैतन्य महाप्रभु का नाम बहुत प्रसिद्ध है और बहुत ही भक्ति को प्रचारित प्रसारित करने में बंगाल में इन्होंने अपना विशेष योगदान दिया है। ये इन्होंने चैतन्य संप्रदाय की स्थापना की। इसके साथ अगर देखें तो चैतन्य संप्रदाय में किसको महत्व दिया? विष्णु भक्ति का प्रचार प्रसार इन्होंने इस संप्रदाय के माध्यम से किया। इन्होंने अपने संप्रदाय में नृत्य, गीत और संकीर्तन को स्थान दिया, यानी नृत्य के माध्यम से, गीत के माध्यम से और कीर्तन के माध्यम से अपने ईश्वर की भक्ति करने पर इन्होंने बल दिया है। इनके संप्रदाय को चैतन्य संप्रदाय के साथ साथ गौड़ीय संप्रदाय भी कहा जाता है। ये भी कई बार वेरी शॉर्ट जो प्रश्न आते हैं या छोटे जो प्रश्न आते हैं उसमें पूछ लिया जाता है। चैतन्य संप्रदाय को दूसरा कौन सा नाम दिया गया है तो वो क्या है? गौड़ीय संप्रदाय नाम दिया गया है। इसके बाद हम देखते हैं आसाम के क्षेत्र में या आसाम में शंकर देव ने भक्ति का प्रचार प्रसार किया। अब अगर उड़ीसा के क्षेत्र की बात करें तो उड़ीसा में पंच सखा यानी पाँच सखा, पाँच लोग, पाँच भक्तों ने भक्ति के प्रचार प्रसार में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया। इसमें बलराम दास है, यशोवत दास है, अच्युतानंद दास है, अनंत दास है और जगन्नाथ दास हैं। इनके नाम आपको याद करने की ज़रूरत नहीं क्योंकि ये पंच सखा के नाम से ही प्रसिद्ध है, जिन्होंने उड़ीसा में भक्ति का प्रचार प्रसार किया। महाराष्ट्र में अगर बात करें तो महाराष्ट्र में पुंडरीक ने वारकरी संप्रदाय की स्थापना की और पुंडरीक के जो प्रसिद्ध शिष्य हैं उसमें ज्ञानदेव, ये बहुत ही प्रसिद्ध नाम है। ज्ञानदेव ने महाराष्ट्र में भक्ति के प्रचार प्रसार में अपना बहुत महत्वपूर्ण योगदान दिया। इसके साथ साथ नामदेव, ज्ञानदेव, नामदेव, संत तुकाराम, ये आप नाम याद रख सकते हैं। और एकनाथ, ये जो हैं ये पुंडरीक के शिष्य परंपरा में है, यानी पुंडरीक के शिष्य हैं जिन्होंने महाराष्ट्र में वारकरी संप्रदाय के माध्यम से भक्ति का प्रचार प्रसार किया। तो यहाँ पर पुंडरीक के साथ आप इनके नाम याद रख सकते हैं कि इनके शिष्य कौन थे। ज्ञानदेव थे, नामदेव थे, तुकाराम थे, एकनाथ, ये इनके प्रसिद्ध शिष्य हैं जिन्होंने महाराष्ट्र में भक्ति का प्रचार प्रसार किया। पुंडरीक के इन शिष्यों ने कर्म, भक्ति और अध्यात्म तीनों तत्वों का समावेश किया। कर्म का भी, यानी कर्म के माध्यम से ईश्वर की प्राप्ति, भक्ति के भक्ति के माध्यम से और अध्यात्म के माध्यम से। तो यहाँ पर क्या है कि इन्होंने कर्म, भक्ति और अध्यात्म तीनों में समता स्थापित करने करके समन्वय किया, जिससे कि जो भक्ति आंदोलन है महाराष्ट्र में इसका बहुत प्रचार प्रसार हुआ और बहुत अधिक इस आंदोलन के माध्यम से भक्तिकालीन जो विचारधारा है वो फलने फूलने लगी। तो इस तरह से हमने देखा कि उत्तरी भारत में कैसे अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग जो भक्त हुए हैं उन्होंने भक्ति का प्रचार प्रसार किया और ये जो आंदोलन था, भक्ति आंदोलन, ये संपूर्ण भारत के कोने कोने तक इनके प्रयासों से पहुँच पाया। तो इस तरह उत्तरी भारत में और दक्षिणी भारत में भक्ति का प्रचार प्रसार हुआ, ये आपको पता होना चाहिए, क्योंकि इसके बाद जो प्रश्न आएंगे उसमें हम बताएंगे कि अलग अलग जो भक्ति है, चाहे कृष्ण भक्ति है, राम भक्ति है, सूफी या संत है, उनकी हम अलग अलग विशेषताएं करेंगे। लेकिन यहाँ पर हमने जाना कि पूरे भारत में भक्ति का प्रचार प्रसार कैसे हुआ। तो उम्मीद करती हूँ कि ये प्रश्न आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। जब आप इसमें लिखेंगे तो इसकी एक भूमिका बनाएंगे। भूमिका में आप बताओगे कि इसका अर्थ क्या है, परिभाषा क्या है। ये जो पंक्तियां हैं भूमिका में आप लिख सकते हो। उसके बाद इसकी उत्पत्ति और अर्थ के बारे में बताओगे, परिभाषाएं बताओगे। उसके बाद बताओगे कि भक्ति आंदोलन के उदय के अलग अलग विद्वानों ने कौन कौन से कारण माने हैं कि भारत में भक्ति आंदोलन कैसे आया, इसके क्या कारण रहे, और उसके बाद भक्ति परंपरा का विकास कैसे हुआ। दक्षिणी भारत में अगर देखें तो आलावार संतों ने कैसे विकास किया, नयनार ने कौन से उसका विकास किया, आलावार ने वैष्णव भक्ति धारा का विकास किया और नयनार ने शिव के उपासक थे, यानी शिव भक्ति का विकास किया। दक्षिण भारत में तीन अन्य आचार्य हुए हैं, शंकराचार्य, मध्वाचार्य और रामानुजाचार्य ने इसका प्रचार प्रसार किया या भक्ति आंदोलन को समृद्ध किया या गति प्रदान की। उसके बाद हम उत्तरी भारत की बात करेंगे। उत्तरी भारत में भी अनेक आचार्य और विद्वान हुए हैं जिन्होंने भक्ति आंदोलन को भारत के कोने कोने में पहुंचाने का प्रयास किया और उसमें सबसे पहले रामानंद आ जाएंगे, फिर वल्लभाचार्य, चैतन्य महाप्रभु, शंकरदेव, पंचसखा और पुंडरीक तथा इनके शिष्य आ जाएंगे। उनके बारे में आप विस्तार से बताओगे और अंत में आप इसका निष्कर्ष लिखोगे। तो इस तरह से आपका एक अच्छा क्वेश्चन तैयार हो जाएगा। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।